नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि खतरों के खिलाड़ी सीजन 9 शुरू हो चुका है और कहीं ना कहीं सारे जो कंटेस्टेंट हैं वो सच में बहुत ज़्यादा उनका जो स्टंट करने का तरीका है या फिर जो जिस तरीके से वो लोग स्टंट कर रहे हैं वो सच में बहुत ज़्यादा मज़ेदार है। और सबसे ज़्यादा मज़ेदार बात यह है कि इस khatron ke khiladi सीजन 9 में हमको sreesanth देखने को मिल रहे हैं, जो कि अभी bigboss12 के घर से ही निकले हैं और वैसे ही उनकी एंट्री हो गई है खतरों के खिलाड़ी सीजन 9 में, जहां पर उन्होंने अपना पहला स्टंट इतनी खूबसूरत तरीके से किया कि, अ, लोगों ने उनको बहुत ज़्यादा तारीफें की उनकी और कहीं ना कहीं वो स्टंट कर कर उन्होंने पहला जो टास्क था वो कंप्लीट किया और उस टास्क में वो जीत भी गए थे। और इसी वजह से जैसे bigboss12 में उनकी वाइफ ने, भुवनेश्वरी ने उनको सपोर्ट किया था, उसी तरीके से वो खतरों के खिलाड़ी सीजन 9 में भी उनको सपोर्ट कर रही हैं और सोशल मीडिया पर जो sreesanth के फैंस हैं उनसे जुड़ी हुई हैं। अगर हम बात करें sreesanth के अलावा दूसरे कंटेस्टेंट की, तो rohitshetty ने सबकी वाट लगा रखी है, यानी कि सारे कंटेस्टेंट को जो वो ऐसे ऐसे टास्क दे रहे हैं जिसकी वजह से दर्शकों को बहुत ज्यादा मजा आ रहा है। और वहीं दूसरे कंटेस्टेंट जो है जैसे जैस्मीन है और adityanarayan है, अविका गौर है, एली है और punit है, मतलब कि इतने सारे जो वहां पर हमने क-, कंटेस्टेंट देखे अपने आप में, आप इन्हें पहले देख चुके हैं। कोई डांसर है, कोई सिंगर है, कोई कॉमेडियन है और सबसे बड़ी चीज जैसे कि आप bhartisingh को जानते हैं और उनके जो हस्बैंड है यानी कि जो हर्ष हैं, वो दोनों ही कंटेस्टेंट हमें खतरों के खिलाड़ी सीजन 9 में दिख रहे हैं और जिन्होंने बहुत ज्यादा जो समा है अपने कॉमेडी से बांध रखा है खतरों के खिलाड़ी के सीजन जो 9 है उसको और भी ज्यादा मजेदार बना दिया है, क्योंकि वहां पर हर एक मोमेंट पे जो हमें, अ, भारती की जो कॉमेडी देखने को मिलती है, जो उनका जो नटखट अंदाज हमें देखने को मिलता है, कहीं ना कहीं उससे दर्शकों को बहुत ज्यादा मजा आ रहा है और इसकी वजह से कहीं ना कहीं शो की TRP में भी उछाल आया है और टॉप 5 में इसकी TRP देखी जा रही है। और वहीं मैं अगर दूसरे कंटेस्टेंट की बात करूं, विकास की बात करूं, जिनको मास्टरमाइंड के नाम से जाना जाता है, कहीं, अ, वैसे अगर उन्हें मास्टरमाइंड कहा जाता है वो एक अलग बात है, लेकिन उनका मास्टरमाइंड का जो खिताब है वो खतरों के खिलाड़ी सीजन 9 ने उनसे छीन लिया है, क्योंकि उनका दिमाग जो है वो जो उनका मास्टरमाइंड है या फिर जो उनको कहा जाता है, जो उनका तेज दिमाग चलता है, वो खतरों के खिलाड़ी सीजन 9 में बिल्कुल भी नहीं चल पाया। और कहीं ना कहीं जो फर्स्ट एलिमिनेशन हुआ है, फर्स्ट नॉमिनेशन हुआ है, उसमें वो पहली ही टास्क में वो गेम से बाहर हो चुके हैं और घर वो, अ, वो अर्जेंटीना से भारत वापस आ चुके हैं। लेकिन देखा जाएगा जहां पर इतने ज्यादा दमदार कलाकार या फिर मैं कहूं कंटेस्टेंट हमें नजर आ रहे हैं, जो कि बड़े ही खतरनाक तरीके से बहुत सारे ऐसे ऐसे स्टंट उन्होंने कर कर दिखाए हैं जो कि सच में करना इम्पॉसिबल है। और अगर आपको भी खतरों के खिलाड़ी सीजन नाइन में sreesanth को देखने में मजा आ रहा है या फिर उनका जो स्टंट करने का तरीका है वो आपको देखकर बहुत मजा आ रहा है, वो आप सारी चीजें कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें बता सकते हैं, अपनी राय हमारे साथ साझा कर सकते हैं। लेकिन इतना तय है जो rohitshetty हैं वो पूरे तरीके से तैयार हैं सभी कंटेस्टेंट की क्लास लेने में और सभी को एक ऐसे स्टंट देने में जिसको देखकर या फिर सुनकर उनकी बहुत ज़्यादा शामत आने वाली है, क्योंकि जो rohitshetty के स्टंट होते हैं वो बहुत ज़्यादा खतरनाक होते हैं, बहुत ज़्यादा मुश्किलों से भरे होते हैं। और शायद ये पूरा जो शो है या फिर जो सीज़न है वो पूरा एक्शन से भरा हुआ है, कुछ भी मजाक नहीं है, सब कुछ रियल है और कहीं ना कहीं ये चीज़ें सारे कंटेस्टेंट पर भारी पड़ती नजर आ रही हैं। भारती की बात करें तो भारती ने भी काफ़ी अच्छे तरीके से स्टंट किया था जो उनका पहला टास्क था, पर कहीं ना कहीं विकास की गलती की वजह से वो एलिमिनेशन के उसमें आ गई थी और उसकी वजह से उनको वो स्टंट करना पड़ा जो एलिमिनेशन राउंड का सबसे खतरनाक स्टंट होता है। शायद bhartisingh को वो स्टंट विकास की वजह से करना पड़ा। तो देखा जाएगा, अभी तो पहला हफ्ता ही गया है, आने वाले हफ्तों में rohitshetty क्या-क्या खतरनाक स्टंट लेकर आते हैं जिसकी वजह से जो बाकी कंटेस्टेंट हैं उनकी हवा टाइट होती है। ये सारी चीज़ें देखना बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगर आप भी एक्साइटेड हैं आगे वाले एपिसोड देखने के लिए तो आप कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं, अपनी राय हमारे साथ ज़रूर साझा करें। Thank you so much, keep watching Todez for more news. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इसके साथ साथ Todez की ऐप को ज़रूर डाउनलोड करें। धन्यवाद।